हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 36 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये मेरे पास एक मीटर ऑर्गेन्जा का फैब्रिक है। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग और स्लीव्स को देखते हुए फैब्रिक लीजिएगा। 80 सेंटीमीटर मैंने लिया है अस्तर का कपड़ा। और देखिए, अगर आप बड़ी स्लीव्स बना रहे हैं और उसमें अस्तर लगा रहे हैं तो एक मीटर फैब्रिक लीजिएगा। तो मैंने अभी कुछ दिनों पहले आप लोगों के साथ एक बैक पार्ट का डिज़ाइन शेयर किया था, जिस पे आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा कमेंट किए थे कि दीदी आप इसका फ्रंट पार्ट भी शेयर कीजिए। तो मैं आज इसी डिज़ाइन को बना रही हूँ और मैंने सोचा आप लोगों के साथ इसका फ्रंट पार्ट का डिज़ाइन भी शेयर करती हूँ। तो देखिए, ये जो डिज़ाइन है इसमें नीचे एक बेल्ट कटेगा अलग से, तो उसके लिए आपको आधा से एक इंच मार्जिन एक्स्ट्रा लेना है। जैसे कि आप अपने ब्लाउज़ की टोटल बैक साइड की लेंथ अगर रख रहे हैं, जैसे कि मैं इसमें रख रही हूँ साढ़े तेरह इंच लेंथ तैयार, तो इसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करूँगी, साढ़े चौदह इंच लूँगी मैं इसमें। और इसमें हमें आधा इंच और प्लस करना है, अगर आप चाहें तो एक इंच भी ले सकते हैं। और मैं यहाँ पर आधा इंच एक्स्ट्रा और ले रही हूँ, तो टोटल बैक पार्ट की लेंथ रहेगी मेरी पंद्रह इंच। आप अपने अकॉर्डिंग लीजिएगा, मतलब कि बैक पार्ट में आपको टोटल डेढ़ इंच प्लस करना है। और इसमें आपको थोड़ा शोल्डर भी ज़्यादा लेना है, आर्म होल भी ज़्यादा लेना है डिज़ाइन के अकॉर्डिंग। तो मैंने लिया है यहाँ पर थर्टी सिक्स साइज़ के लिए शोल्डर एंड आर्म होल छः इंच। अगर आप डीप यहाँ पर देखिए किसी और साइज़ का बनाते हैं तो जो भी आप डीप नेक का मेजरमेंट लेते हैं शोल्डर और आर्म होल का, उसमें आधा इंच बढ़ा लीजिएगा। शोल्डर एंड आर्म होल रखे हैं सिक्स इंच और चेस्ट का फोर्थ पार्ट लिया है नौ इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। मार्जिन आप दो इंच का भी ले सकते हैं। चेस्ट की लाइन यहाँ पर बना लेंगे। बैक पार्ट की आर्म होल की गोलाई मैंने सवा एक इंच पर दी है। ये देखिए, अगर डीप गला होता है तो गोलाई हमें ज़्यादा नहीं देनी है यहाँ पर। इसके बाद नीचे कमर का मेजरमेंट लेना है। कमर तीस इंच है, उसका चौथा भाग लेंगे यहाँ पर साढ़े सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। मैंने इसे नीचे बिल्कुल सीधा मिला दिया है। तो बैक पार्ट का मार्किंग मेरा पूरा हो गया है। अब हम करेंगे इसका कटिंग और इसके बाद मैं आपको बैक नेक डिज़ाइन बनाने के बाद मैं आपको फ्रंट का भी डिज़ाइन बता दूंगी कि मैंने किस तरीके से बनाया है। और यहाँ पर देखिए, हमें इसे इस तरीके से कट कर लेना है। तो ये हो गया मेरा बैक साइड का पार्ट कटिंग। अब मैं आपको फ्रंट के लिए बता रही हूँ। तो फ्रंट का पार्ट हम खुली तरफ से भी निकाल सकते हैं और बंद तरफ से भी निकाल सकते हैं। तो जहाँ से भी आपका फैब्रिक बच रहा हो वहाँ से आप उस इस पार्ट को निकाल लीजिएगा। बट ध्यान रखिएगा कि जो फ्रंट पार्ट है वो आपका उरेब कपड़े में ना कटे, नहीं तो गले की फिनिशिंग अच्छी नहीं आती है। गला जो है आपका जिस तरफ गले वाला पार्ट होता है वो हमेशा सीधे में ही कट करें।
यहाँ पर देखिए मैंने कपड़े को सीधा करने के लिए एक लाइन बनाया है। इसके बाद मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा लिया है हाई हुक की पट्टी के लिए। शोल्डर आर्म होल का मेजरमेंट सेम रहेगा और जो भी मेजरमेंट आप ले रहे हैं आधा इंच कपड़े को छोड़ते हुए लीजिएगा, जो मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है हाई हुक की पट्टी के लिए। सेम नाप रखना है शोल्डर एंड आर्म होल का। फ्रंट के लिए हम गोलाई जो है वो वन इंच पर देते हैं और इसके बाद देखिए जैसे कि इसमें शोल्डर ज़्यादा है तो मैंने थोड़ा सा गोलाई को अंदर की तरफ करते हुए लिया है, जिससे कि आर्म होल पे सल ना आए। तो हाफ इंच मैंने अंदर की तरफ करते हुए फ्रंट के लिए गोलाई दी है। अब आपको फ्रंट के लिए जो मेज़रमेंट रखना है टोटल लंबाई में, वो आपको एक इंच प्लस करके रखना है। जैसे कि बैक साइड की टोटल लंबाई जितनी भी है आपकी, फ्रंट का देखिए जो पार्ट होता है वो आपको सेम ही कटिंग करना है जैसा आप करते हैं। जैसे मुझे साढ़े तेरह लेंथ इसमें तैयार रखनी थी तो फ्रंट के लिए मैंने दो इंच मार्जिन का प्लस करके लिया है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे इस तरीके से नीचे की तरफ मिला दिया है। प्लस आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले लेना है मार्जिन के लिए। मार्जिन आपने जितना बैक में लिया है उतना ही फ्रंट में भी रखना है आपको। इस तरीके से मैंने आर्म होल तरफ से एक इंच, ऊपर आर्म होल तरफ से पौना एक इंच और नीचे की तरफ से दो इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है ये जो प्लेट्स बनाएंगे इसके लिए। तो मैंने इसमें बनाया है फोर टक्स ब्लाउज पर अगर आप कोई और शेप का बनाना चाहें, जैसे कि आप कटोरी ब्लाउज बनाना चाहें तो वो भी बना सकते हैं, प्रिंसेस कट भी बना सकते हैं, थ्री पीस प्रिंसेस कट भी बना सकते हैं, वन टक्स भी बना सकते हैं। तो इस डिज़ाइन में जैसा आपको फ्रंट पार्ट रखना है उसी तरीके से आप बना लीजिएगा। बस आपको लंबाई का ध्यान रखना है। लंबाई आप जैसे नॉर्मल ब्लाउज़ के लिए लेते हैं उसी तरीके से लेना है, अलग से एक्स्ट्रा कोई मार्जिन नहीं लेना है। यहाँ पर देखिए हमें इसे कट कर लेना है आर्म होल को अंदर की तरफ से। तो मैंने यहाँ पर फ्रंट और बैक पार्ट दोनों का कटिंग कर लिया है। गला आगे जैसा आप रखना चाहें वैसा रख सकते हैं। थोड़ा सा इसमें आप शोल्डर को डाउन कर लीजिएगा, बैक साइड और फ्रंट साइड दोनों तरफ। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसका कटिंग कर लिया है। इसमें मैंने जो शोल्डर है वो ज़्यादा इसलिए रखे हैं क्योंकि गले की चौड़ाई इस डिज़ाइन में अगर आप थोड़ी ज़्यादा रखेंगे तो अच्छा लगेगा। गले की चौड़ाई तीन इंच ली है और लंबाई मैंने छः साढ़े छः इंच ली है। यहाँ पर सिंपल राउंड गला मैं दे रही हूँ, आप जैसा बनाना चाहें फ्रंट के लिए वैसा बना सकते हैं। सिंपल राउंड नेक मैंने दे दिया है। अब हमें बेल्ट का मार्किंग करना है। तो एक मार्किंग मैंने तीन इंच पे की है, यहाँ से भी तीन इंच पे करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से लाइन बना लेने के बाद हमने एक इंच ऊपर की तरफ करते हुए इसे शेप देना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से शेप दे देंगे।
अब मैं यहाँ पर आपको फोर टक्स के लिए बता रही हूँ। तो यहाँ से मैंने विड्थ में मार्किंग किया है चार इंच पे। फोर इंच पे एक मार्किंग करना है। टक्स की लंबाई आप दो या ढाई इंच ले सकते हैं, मैंने दो इंच पे रखा है। दो इंच टक्स की लेंथ लेने के बाद आपको पौना एक इंच इस तरफ और पौना एक इंच इस तरफ, हाफ हाफ इंच भी ले सकते हैं। थोड़ा सा टक्स अगर आपको उठा हुआ चाहिए, पफ ज़्यादा चाहिए तो आप पौना एक इंच लीजिएगा, नहीं तो नॉर्मल हाफ हाफ इंच दोनों तरफ से ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने हाई हुक की जो पट्टी होती है वहाँ से सेंटर मार्क किया है, फिर विड्थ में तीन इंच पे मार्किंग किया है। आर्म होल वाला जो नाप है वो आपको लेना है। यहाँ पर देखिए जितना गैप आ रहा है उतना ही आपको इस तरफ भी मार्क कर लेना है और इसे मिला देना है कमर के साइड। तो इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे। चौथा जो टक्स आएगा वो आर्म होल तरफ आएगा, तो आपको अंदाजे से इस तरीके से यहाँ पर मार्क कर लेना है। बीच में देखिए इस तरीके से एक सर्कल टाइप बन जाना चाहिए आपका जब आप फोर टक्स का मार्किंग किए। तो यहाँ पर देखिए मैंने मार्किंग अच्छे से कर ली है। अब मैं इसे कट कर रही हूँ। तो सबसे पहले हमने बेल्ट को कट करना है और ये जो मैंने डॉट की मार्किंग की है यहाँ पर आप छोटे कट ज़रूर लगा लें ताकि आपको दूसरी तरफ भी मार्किंग करने में आसानी रहेगी। तो देखिए मैंने सारे पार्ट जो थे वो मेरे मेन फैब्रिक पर रख कर मैंने कट कर लिए हैं और इसके बाद हम गले का मार्किंग करेंगे। थोड़ा सा मैंने नीचे से हाफ इंच इससे कम कर दिया है और यहाँ पर देखिए गले की चौड़ाई मार्क करना है हमें तीन इंच पे। आप जैसा भी रखना चाहें, अगर कम पहनते तो ढाई इंच भी ले सकते हैं। तो थ्री इंच पे मैंने मार्किंग किया है और नीचे से बेल्ट आपको जितना ब्रॉड रखना है उतना आप मार्किंग कीजिएगा, जैसे मैंने साढ़े तीन इंच पे किया है। तो यहाँ पर एक बेल्ट जैसा डिज़ाइन बनेगा, उसके लिए आपको मार्क करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से एक स्ट्रेट लाइन बनाई है और एक एरो का निशान बना दिया है ऊपर की तरफ, ताकि आपको पता रहेगा कि पार्ट आपको फ्रंट में अटैच करना है। और इसके बाद देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन बना देनी है। लाइन बनाने के बाद अब मैंने तीन इंच ऊपर की तरफ एक मार्किंग किया है इस तरीके से और यहाँ पर हमें इसे मिला देना है इस तरीके से। सिंपल शेप देना है तीन इंच एक ऊपर की तरफ मार्क करने के बाद और यहाँ पर देखिए इस तरीके से मार्क कर देना है। तो यहाँ पर आप बिल्कुल राउंड शेप भी ले सकते हैं, मैंने थोड़ा सा पान वाला शेप दे दिया है। गोलाई करने के बाद हमने इसे कट करना है। तो ये जो बेल्ट हम अटैच करते हैं इसी के लिए हाफ इंच मार्जिन हमने एक्स्ट्रा रखा हुआ है टोटल लेंथ में।
यहाँ पर देखिए मैंने गले को कटिंग कर दिया है। मैं इसमें बिना पेपर पेस्टिंग के इसे बना रही हूँ, बिना बुकरम के। आप चाहें तो पेस्टिंग भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो सभी पार्ट मैंने यहाँ पर कटिंग कर लिए हैं। इसके बाद हमें इसका स्टिचिंग करना है। तो स्टिचिंग करने के लिए देखिए मैंने जो बैक पार्ट कटिंग किया था उसमें से मैं बेल्ट वाला हिस्सा कट कर रही हूँ। तो देखिए सारे ही पार्ट मेरे कटिंग हो गए हैं। इसके बाद हमने इसका स्टिचिंग करना है। तो यहाँ पर देखिए दोनों पार्ट को अलग अलग कर लेंगे। अब हमें इसे सिलाई लगाकर पलटना है। तो दोनों पार्ट को हम आमने सामने की तरफ इस तरीके से रख लेंगे। अस्तर के नीचे देखिए मैंने कपड़े को सीधा करके रखा है और अब हमने यहाँ पर सिलाई लगानी है। एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएंगे। देखिए इस तरीके से। एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैंने कट करके निकाल दिया है और अब इस पार्ट को हमने पलट करके सीधा कर लेना है। सीधा करने से पहले आप पूरे गले पर छोटे छोटे कट लगाएं। पूरे ही नेक पर मैंने कट लगा दिए हैं और इसके बाद देखिए हमें इसे पलटना है। कट आप अच्छे से लगाइएगा क्योंकि हमने इसमें पेपर पेस्टिंग नहीं लगाया है तो फिनिशिंग अच्छी आ जाएगी। यहाँ पर देखिए इसे पलट करके और दोनों तरफ के कॉर्नर्स हमने अच्छे से निकालने हैं फिनिशिंग के साथ। हल्का सा आप इसे प्रेस कर लीजिए किसी भी चीज़ से तो ये कॉर्नर्स जो हैं वो बाहर की तरफ निकल आएंगे। हाथों के साथ फिनिशिंग कर लीजिए या फिर आप इस पर प्रेस कर लेंगे तो भी अच्छे से कपड़ा बैठ जाएगा और फिनिशिंग भी अच्छी आ जाएगी। अब ऊपर की तरफ हमने एक सिलाई लगा देनी है इस तरीके से। अच्छे से सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। अब सिलाई हमने बाहर की तरफ भी लगा लेनी है हाथ से कपड़े को फिनिशिंग करते हुए। ये देखिए एक पार्ट मैंने रेडी कर लिया है। इसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे और इसी तरीके से आपको इसका दूसरा वाला पार्ट भी तैयार कर लेना है। ये देखिए मैंने यहाँ पर दोनों पार्ट इसके तैयार कर लिए हैं। अब मैं यहाँ पर बेल्ट तैयार कर रही हूँ। तो बेल्ट को हमने इस तरीके से रखना है, नीचे कपड़े को सीधा करके और ऊपर की तरफ जहाँ से हमें इसे अटैच करना है वहाँ पर एक सिलाई लगानी है। फिर अस्तर के कपड़े को इस तरफ करते हुए एक सिलाई लगानी है। अब इसे अंदर की तरफ पलट लेना है और ऊपर तरफ से एक सिलाई लगानी है फिनिशिंग के साथ। तो देखिए यहाँ पर मैंने फिनिशिंग से सिलाई लगा ली है। इसके बाद बाहर की तरफ से भी सिलाई लगाएंगे और जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे कट करके निकाल देना है।
अब देखिए इन दोनों पार्ट को जोड़ करके हमें इस पर एक बटन अटैच करना है। तो बटन मैं यहाँ पर सेम फैब्रिक का बना रही हूँ। यहाँ पर देखिए मेरे पास दूसरे कलर का कपड़ा था तो मैंने यहाँ पर ऑर्गेन्जा कपड़ा और उसके साथ अस्तर के कपड़े को अटैच करके इस तरीके से एक बटन तैयार कर लिया है सेम फैब्रिक का। यहाँ पर आपके पास अगर बड़ा वाला कोई शर्ट का या किसी भी तरीके का कोई बटन होता है तो वो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। कपड़े का इसे इस तरीके से बना करके आप यहाँ पर इसे टक कर लें। दो से तीन बार आपको यहाँ पर देखिए पहले इसे अंदर बाहर करना है, फिर चारों तरफ से इसे सिल लेना है, अच्छे से पक्का कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर बटन को अटैच कर दिया है और सेम फैब्रिक का बटन बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक देता है ब्लाउज़ में। यहाँ पर देखिए मैं लेस अटैच कर रही हूँ, तो लेस अगर आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं नीचे बेल्ट को हाईलाइट करने के लिए, क्योंकि बेल्ट का जो लुक है वो लेस के साथ ज़्यादा अच्छा लगेगा। लेस की जगह आप पाइपिंग बनाकर भी लगा सकते हैं इसके ऊपर। तो मैंने यहाँ पर लेस अटैच कर दी है। लेस अटैच करने के बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ कमर पट्टी। तो कमर पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए मैंने अटैच किया है। फिर देखिए हमें यहाँ पर छोटे कट लगा देने हैं इस तरीके से। इसके बाद पट्टी को एक सिलाई हमने इस तरफ करते हुए लगानी है और पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है अच्छे से फिनिशिंग के साथ। आप इस पर प्रेस भी लगा लें जिससे कि फिनिशिंग अच्छी आएगी। अब बेल्ट हमारा तैयार हो गया है, इसे अटैच करना है ब्लाउज़ के साथ। तो इस इस तरीके के जो ब्लाउज़ होते हैं उसमें कमर पट्टी लगा, यहाँ पर देखिए कमर में प्लेट्स लगाना ज़रूरी नहीं है, नहीं भी लगाएंगे तो चलेगा, और अगर आपको लगानी ही है तो इस तरीके से भी आप लगा सकते हैं और पूरा होने के बाद बेल्ट के ऊपर भी लगा सकते हैं। तो देखिए शोल्डर को मैंने फोल्ड करते हुए यहाँ पर चार इंच की लंबाई में प्लेट्स अटैच की है। तो देखिए दोनों ही तरफ मैंने कमर में प्लेट्स लगा दी हैं। अब आपको सिंपल बेल्ट को इस तरीके से दोनों तरफ से बराबर करते हुए रखना है और यहाँ पर पक्का करते हुए इसे अटैच कर देना है। सिलाई को आगे पीछे करते हुए पक्का ज़रूर कर लें कॉर्नर पे। तो देखिए बेल्ट मेरा अटैच हो गया है। जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा वो आप सिलाई लगाकर कट कर लें और अच्छे से इसे डबल फोल्ड करते हुए चेक कर लें कि कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। हो रहा है तो अच्छे से आप इसे कट करके या सिलाई को बराबर करते हुए चेक यहाँ पर इसे बराबर कर लें। तो फ्रेंड्स बैक पार्ट मेरा पूरा हो गया है। इसके बाद अब मैं आपको बता रही हूँ फ्रंट पार्ट। तो फ्रंट पार्ट जैसे हम फोर टक्स ब्लाउज़ का नॉर्मली स्टिच करते हैं वैसे ही आपको करना है। तो जब आप गले को बना रहे हो तभी आपको इसे कट करना है। तो अभी मैं यहाँ पर नेक को बना रही हूँ कट करके, तो इसे ही मैंने अभी ही कटिंग किया है, नहीं तो गला फैल जाता है। सबसे पहले देखिए चारों तरफ से इसे सिलाई लगाकर हमने अटैच कर देना है इस तरीके से, और जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगा इसे कट करके आपको निकाल देना है।
एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैंने कट करके निकाल दिया है, देखिए इस तरीके से। अब हमें यहाँ पर प्लेट्स बनानी है, तो जैसे हम बनाते हैं उसी तरीके से प्लेट्स बनाएंगे। ये देखिए, शुरू में सिलाई आपको ज़्यादा लेनी होती है, फिर उतारते समय सिलाई को आपको एकदम कॉर्नर पे करके पक्का करना होता है। सभी तरफ देखिए मैंने प्लेट्स बना ली हैं और अब मैं दूसरा पार्ट रेडी कर रही हूँ यहाँ पर। तो देखिए दोनों तरफ के पार्ट मैंने तैयार कर लिए हैं और इसके बाद हमें बेल्ट तैयार करके फैब्रिक यहाँ पर ब्लाउज़ पर अटैच करना है। तो दोनों बेल्ट को आमने सामने की तरफ रख लेंगे और चारों तरफ से सिलाई लगाकर हम इसे अटैच कर देंगे मेन फैब्रिक के साथ। यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमें फैब्रिक को कट कर देना है और दूसरी तरफ का बेल्ट भी इसी तरीके से अटैच करना है। दोनों बेल्ट तैयार करने के बाद अब हमें इसे यहाँ पर रखना है और सिलाई लगाकर अटैच करना है। तो ऊपर से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए बेल्ट को इस तरीके से लगा लेंगे। बेल्ट को मैंने अटैच कर दिया है। बेल्ट अटैच करने के बाद आपको कहीं भी एक्स्ट्रा फैब्रिक दिखता है तो आप उसे सिलाई लगाने के बाद कट करें। यहाँ ये वाला बेल्ट भी मैंने अटैच कर दिया है। दोनों बेल्ट को आमने सामने रखते हुए आपको चेक करना है कि जो हमारी प्लेट्स है और बेल्ट है दोनों का शेप बराबर से मिल रहा है या नहीं। अब मैं यहाँ पर हाई की पट्टी तैयार कर रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैंने पट्टी को मेन कपड़े के साथ जोड़ लिया है, फिर एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दिया है। पट्टी को हमने नीचे की तरफ रखना है और ऊपर की तरफ सिलाई लगाकर इसे पलट लेना है। तो हाई हुक की पट्टी आप किसी भी तरफ अटैच कर सकते हैं, जहाँ से भी आप करना चाहें, इस तरफ या दूसरी तरफ। पट्टी का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे और इसके बाद देखिए दूसरी तरफ लगाएंगे हुक की पट्टी। हुक की पट्टी मैंने डबल फोल्ड करते हुए लिया है। दोनों तरफ आपको आधा आधा इंच मार्जिन लेते हुए ही इसे अटैच करना है, क्योंकि कटिंग करते समय हमने हाफ इंच मार्जिन एक्स्ट्रा लिया था। पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करके फिर से एक बार आपको इसे आमने सामने तरफ रखकर चेक करना है कि कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। तो ये पार्ट मेरा रेडी हो गया है। इसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ गले में पट्टी। डेढ़ इंच के विड्थ में आपको क्रॉस पट्टी लेनी है और पट्टी को एक पैर का मार्जिन लेते हुए यहाँ पर हमने अटैच करना है इस तरीके से। आगे की तरफ पट्टी को फोल्ड कर लीजिएगा, छोटे कट लगाकर हमें एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए लगा लेनी है।
और पट्टी का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करने के बाद हमें इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने से पहले पट्टी को छोटे कट लगा देने हैं और इस तरीके से पट्टी को फोल्ड कर लेना है। ये देखिए, पट्टी मैंने यहाँ पर गले पर लगा ली है। सेम इसी तरीके से दूसरा वाला गला भी हमने बना लेना है। तो दोनों पार्ट आपको एक के ऊपर एक रखकर चेक कर लेने हैं बनाने के बाद कि कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। और इसके बाद हमने अटैच करना है नीचे की तरफ कमर पट्टी। कमर पट्टी इस तरीके से लगा लेंगे, आगे की तरफ से ज़्यादा रखते हुए इसे फोल्ड करेंगे। दोनों पार्ट पे मैंने कमर पट्टी लगाकर इसे पूरा कर लिया है। तो फ्रंट और बैक पार्ट मेरे बन करके तैयार हो गए हैं। स्लीव्स में कुछ अच्छा सा डिज़ाइन मैं जल्द ही आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो इसी के साथ मेरा आज का ये फ्रंट और बैक पार्ट बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये पैटर्न कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।